Hello everyone, this is Rohit Kashyap. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक और British poet Alfred Lord Tennyson की लाइफ और उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क को डिस्कस करेंगे। इनका जन्म हुआ था सिक्स अगस्त 1809 को सोमर्सबी, लिंकनशायर, इंग्लैंड में। ये सोमर्सबी एक गांव है लिंकनशायर में, और लिंकनशायर दोस्तों ईस्ट मिडलैंड इंग्लैंड में एक कंट्री है। इनके फादर जॉर्ज क्लेटन टेनिसन और इनकी मदर थी एलिजाबेथ। इनके पिता एक रेक्टर थे। दोस्तों, रेक्टर एक तरह के ये पादरी होते हैं जो किसी एक एरिया के इंचार्ज होते हैं। इस तरह से एक रेक्टर का मतलब ये भी होता है कि ये किसी यूनिवर्सिटी में या किसी सेकेंडरी स्कूल में कोई सीनियर ऑफिसर होता है, उसको भी रेक्टर कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के फादर की बात कर रहे हैं, तो ये एक पादरी थे। इनके घर की कंडीशन कुछ ठीक नहीं थी, फिर भी इनके फादर ने पूरी कोशिश की थी कि ये इनको अच्छी शिक्षा दे सकें। इनका बचपन गांव में ही बीता था। तो 1815 में इनके पिता ने आ, इनके एक भाई थे फ्रेडरिक और चार्ल्स, और इनको इन तीनों को एक लुअथ ग्रामर स्कूल में एडमिशन दिला दिया, यानी पढ़ने के लिए भेज दिया। लेकिन अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन को वहाँ पर आ, अच्छा नहीं लगा, ये किसी तरह वहाँ पर खुश नहीं थे, तो इन्होंने 1820 में वो स्कूल छोड़ दिया। 1824 में इनके फादर की हेल्थ बिगड़ने लगी थी, तो ये थोड़े से अपसेट रहने लगे थे घर पर। लेकिन फिर भी ये एक वर्क पर काम कर रहे थे अपने भाइयों के साथ मिलकर, जिसका नाम था पोएम्स बाय टू ब्रदर्स। तो ये एक वॉल्यूम था दोस्तों पोएम्स का, तो इन्होंने इसको पब्लिश कराया था 1827 में, और 1827 में ही ये ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज गए, यानी एडमिशन ले लिया इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में 1827 में। यहाँ कैम्ब्रिज में इनकी reputation as a poet increase हुई थी, और यहीं इनकी मुलाकात, यानी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इनकी मुलाकात आर्थर हेलम से हुई थी। दोस्तों, this was the deepest friendship of his life. फिर 1829 में दोस्तों इनको चांसलर्स गोल्ड मेडल मिला था। इन्होंने एक पोएम लिखी थी टिम्बकटू, उसके लिए। फिर दोस्तों 1830 में इनकी एक और बुक आई पोएम्स चीफली लिरिकल। फिर 1831 में दोस्तों इनके फादर की डेथ हो जाती है, तो थोड़ी सी फाइनेंशियल प्रॉब्लम के कारण बिना डिग्री लिए ही इन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी को छोड़ दिया। और 1832 में इन्होंने अपनी एक बहुत ही famous poem the lotus eaters को पब्लिश कराया। फिर इनके फादर की डेथ के दो साल बाद ही, यानी 1833 में, जो इनके बेस्ट फ्रेंड थे आर्थर हेलम, जो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले, उनकी भी डेथ हो जाती है। दोस्तों एक एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए, वो जो स्पेशली आपका भी एग्जाम आने वाला है यूपी पीजीटी का, तो आप इनको नोट कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें। और 1847 में इन्होंने अपनी एक और पोएम द प्रिंसेस को पब्लिश कराया। फिर 1850 में दोस्तों इनकी शादी हो जाती है। इनकी वाइफ का नाम था एमिली सेलवुड, और उनसे इनको दो संतानें भी होती हैं।
और फिर 1850 में ही ये पोएट लॉरिएट बन जाते हैं William Wordsworth की मौत के बाद। ये जब तक इनकी डेथ नहीं हो जाती तब तक दोस्तों ये पोएट लॉरिएट रहते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर इसी साल यानी 1850 में ही दोस्तों इनकी एक बहुत ही फेमस पोएम थी इन मेमोरियम, उसको इन्होंने पब्लिश कराया। उसके बाद इनकी एक और पोएम्स की बुक थी मॉड, 1855 में इसको पब्लिश कराया।
इसके बाद इनके 12 नैरेटिव पोएम की एक साइकिल थी दोस्तों जिसका नाम है आइडल्स ऑफ द किंग। इसको 1859 से लेकर 1885 के बीच में इन्होंने पब्लिश कराया था। फिर एनोक आर्डन, ये भी इनकी एक पोएम है, इसको 1864 में। क्वीन मैरी, ये इनकी एक पोएम्स की बुक है, इसको 1875 में। और इसके बाद इन्होंने अपना एक ड्रामा हेरल्ड 1876 में पब्लिश कराया। और फिर the cup and the falcon, ये भी इनका एक ड्रामा था, इसको 1884 में। और टायरसियस एंड अदर पोएम्स, ये इनकी एक बुक है, पोएम का कलेक्शन था, इसको 1885 में पब्लिश कराया। और फिर इनकी एक और बुक यानी पोएम्स की बुक थी ये डीमीटर एंड अदर पोएम्स, इसको 1889 में इन्होंने पब्लिश कराया।
और फिर दोस्तों सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 1892 यानी जब ये 83 इयर्स के थे तब इंग्लैंड में इनकी डेथ हो जाती है और लंदन में एक चर्च है वेस्टमिंस्टर अबे, वहाँ पर इनको दफना दिया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.